हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले तमिलनाडु के हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा surrogacy से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए, उसकी वजह से जो surrogacy है ये टॉपिक news के अंदर में था। तो आज हम स्टूडेंट्स इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि भारत के अंदर जो surrogacy से रिलेटेड जो कानून हैं वो क्या हैं, किस तरीके, कितने तरीके की ये surrogacy होती है। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि india के अंदर जो कानून के अंदर जो चेंज लाया गया है, जो लॉज के अंदर में जो बदलाव लाए गए हैं, तो उन सब के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें surrogacy की, तो surrogacy एक बेसि-, बेसिकली एक प्रैक्टिस है जहाँ एक इंटेंडिंग कपल्स के जो चाइल्ड है उसका जो बर्थ सिस्टम है, उसका जो बेसिकली हम बात करें कि जो वॉम के अंदर में जो चाइल्ड को यहाँ पे डेवलप करने से रिलेटेड जो प्रैक्टिस है वो किसी डिफरेंट महिला के द्वारा की जाती है, उसको यहाँ पे surrogacy सिस्टम कहा जाता है। स्टूडेंट्स इसके अंदर आईवीएफ जो टेक्नोलॉजी है उसको यूज किया जाता है, जो यहाँ पे, अ, जिसको असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज हैं उन सबको यहाँ यूज किया जाता है surrogacy के इस सिस्टम के अंदर। सबसे पहले हम बात करें surrogacy कितने तरीके की होती है, तो स्टूडेंट्स ये जो surrogacy जो सिस्टम है ये दो तरीके का होता है, एल्ट्रुइस्टिक surrogacy और कॉमर्शियल surrogacy। एल्ट्रुइस्टिक surrogacy क्या है, जिसके अंदर कोई भी मॉनेटरी कंपनसेशन उस महिला को नहीं दिया जाता, जो सरोगेट मदर होती है उसको यहाँ पे जो कोई भी पैसे से इस तरीके की जो surrogacy की जो प्रैक्टिस है वो नहीं करवाई जाती, तो कोई भी मॉनेटरी कंपनसेशन यहाँ पे नहीं प्रोवाइड किया जाता। इसके अलावा मेडिकल से रिलेटेड जो एक्सपेंसेस हैं, जो प्रेगनेंसी के समय में जो इंश्योरेंस है या उस अलग अदर देन द मॉनेटरी जिस तरीके की सपोर्ट हैं वो सब यहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं। कॉमर्शियल surrogacy बेसिकली यहाँ पे कम्प्लीटली मॉनेटरी बेनिफिट कैश और काइंड के रूप में यहाँ पे की जाती है, ये किसी डिफरेंट महिला के द्वारा की जाती है। कॉमर्शियल surrogacy को 2015 के समय में india के अंदर इसको बैन कर दिया गया था, कम्प्लीटली बैन कर दिया गया था कि india के अंदर में जो surrogacy है उसको बैन किया गया। सबसे पहले हम बात करें कि surrogacy जो सिस्टम है, india ने जो surrogacy जो कॉन्सेप्ट है, ये जो इस तरीके से जो बच्चे जो जो बच्चों को बर्थ देने से रिलेटेड जो टेक्निक है इसको यूज india ने स्टार्ट किया था। 2002 के समय में भारत सरकार ने इन जो surrogacy की जो प्रैक्टिस है इसको लीगलाइज किया, बट उसके बाद में हमको देखने को मिला कि india यहाँ पे एक india यहाँ पे rent on the womb capital के रूप में यहाँ डेवलप हुआ वर्ल्ड के रूप में। बिकॉज स्टूडेंट्स हमें पता है कि बाहर से जो फॉरेन कपल्स हैं बहुत सारे इस तरीके के कपल्स आने लगे, जो india में अगर हम बात करें कि जो यहाँ पे, अ, india में जो मिडिल क्लास कंट्री होने की वजह से जो यहाँ पे हमारे पुअर जो सेक्शन से बिलोंग करते हैं जो लोग, उनको वो लोग यूज करने लगे। उनको यूज करने की वजह से proper lack of proper law ना होने की वजह से, प्रॉपर सेफगार्ड ना होने की वजह से काफ़ी मल्टीपल टाइम्स एथिकल चैलेंज हैं जो यहाँ पे उनसे रिलेटेड जो केस हैं वो अरोज होने लगे। अभी आपने रिसेंटली एक मूवी के अंदर भी देखा होगा एक मूवी है जिसके अंदर अलाउ किया गया कि जो फॉरेन जो कपल्स होते हैं वो यहाँ पे जो सरोगेट मदर होता है उसका वो जो चाइल्ड है उसको छोड़ के चले जाते हैं कि अभी हमको जो चाइल्ड है वो नहीं चाहिए। तो इस तरीके के बहुत सारे एथिकल जो इश्यूज़ हैं वो यहाँ पे कंटिन्यू अरेज रोज़ होने लगे, कंटिन्यू राइज होने लगे इस तरीके के केस। तो 2015 के समय में हमारी गवर्नमेंट ने जो फॉरेन नेशनल्स हैं उनके लिए जो surrogacy है उसको कम्प्लीटली यहाँ पे बैन कर दिया, इसको यहाँ पे प्रोहिबिटेड कर दिया और कॉमर्शियल surrogacy को यहाँ पे कम्प्लीटली प्रोहिबिटेड कर दिया गया है, कम्प्लीटली अलाउ नहीं है ये। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें एक डिफरेंट टाइप की surrogacy होती है जिसको बोला जाता है एल्ट्रुस्टिक surrogacy. एल्ट्रुस्टिक surrogacy में हमें पता है कि एल्ट्रुस्टिक surrogacy के अंदर जो यहाँ मॉनेटरी जो बेनिफिट है वो नहीं होता है उस महिला को, कैश यहाँ पे जो इंश्योरेंस है या इसके अलावा मेडिकल एक्सपेंसेस है उनको बियर किया जाता है इंटेंडिंग कपल्स के द्वारा में। स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो surrogacy है वो यहाँ पे अलाउ किया गया है कि अगर जो इंटेंडिंग कपल्स हैं, जो कपल्स हैं जिनको जिनको चाइल्ड चाहिए, जिनको बच्चा चाहिए, वो यहाँ पे एक बार उनको यहाँ पे परमिट हो जाए कि ये प्रूव हो जाना चाहिए कि वो इनफर्टाइल हैं, उनमें से दोनों में से कोई ना कोई एक है जो इनफर्टाइल है, ओनली वहाँ पे जो एल्ट्रुस्टिक surrogacy है उसको अलाउ किया गया है। एल्ट्रुस्टिक surrogacy के अंदर जो महिला होती हैं, जिनको यहाँ पे जो सरोगेट मदर होती हैं, वो यहाँ पे नॉन होती हैं, उनको यहाँ मॉनेटरी बेनिफिट नहीं दिया जाता है। स्टूडेंट, सबसे पहले हम एलिजिबल कपल्स की बात करें कि कौन-कौन कपल हैं जो एलिजिबल हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात ये है कि जो वाइफ है उनकी एज 25 टू 50 ईयर के बिटवीन होनी चाहिए। सेकंड, यहाँ पे 26 टू 55 हस्बैंड की एज होनी चाहिए, इसके भी मिडिल में इनकी एज होनी चाहिए। सेकंड, यहाँ पे उनके कोई भी चाइल्ड नहीं होना चाहिए, किसी भी तरीके से कोई उनके बच्चा नहीं होना चाहिए, चाहे वो बायोलॉजिकल हो, अडॉप्टेड हो या सरोगेट हो, किसी भी तरीके का यहाँ पे पहले कोई चाइल्ड नहीं होना चाहिए। अगर कोई चाइल्ड पहले है तो वो surrogacy के कॉन्सेप्ट के थ्रू नहीं जा सकते हैं। स्टूडेंट्स, उनको यहाँ पे जो प्रूवन इनफर्टिलिटी है उसका सर्टिफिकेट भी उनको होना चाहिए और ये बोथ कपल्स में से जो दोनों कपल हैं उनमें से किसी एक भी पर्सन के पास हैं और ये जो कुछ सर्टिफिकेट है डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड के द्वारा इश्यू किया गया हो तो वो लोग एल्ट्रुस्टिक surrogacy है उसके लिए उनको अलाउ किया गया है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे एल्ट्रुस्टिक surrogacy के समय में जो सरोगेट मदर होती है उसको 36 मंथ का यहाँ पे जो इंश्योरेंस कवरेज है वो दिया जाता है। जो सरोगेट मदर होती है जो अपनी लाइफ में सिर्फ ओनली वंस टाइम वो surrogacy की जो प्रैक्टिस है वो कर सके। इसके अलावा उनकी जो एज है 25 टू 35 होनी चाहिए। स्टूडेंट्स, इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि ये जो 25 टू ये यहाँ पे जो, जो, जो कपल्स जो उनको अलाउ किया गया है surrogacy के लिए, वो स्टूडेंट्स उनकी जो मैरिज है उसको मिनिमम 5 ईयर हो चुके होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैरिज के जस्ट बाद में ही उनको surrogacy की प्रैक्टिस के लिए अलाउ किया जाए। मिनिमम उनकी जो मैरिज है उसको फाइव ईयर्स हो चुके होने चाहिए और सरोगेट मदर की जो एज है वो twenty five to thirty five है। ओनली वंस उसको लाइफ टाइम में अलाउ किया गया है surrogacy के लिए, एल्ट्रिस्टिक surrogacy के लिए। स्टूडेंट 2021 के समय में surrogacy रेगुलेशन एक्ट है वो पास किया गया, जिसके अंदर में एक बोर्ड बनाया गया, national assisted reproductive technology and surrogacy board है। इस बोर्ड को हेड करते हैं जो हमारे मिनिस्टर होते हैं, जो ministry of health and family welfare को जो हेड करते हैं वो इस बोर्ड के हेड होते हैं। इसी तरीके के जो बोर्ड हैं नेशनल जो यहाँ पे सरोगेट surrogacy से रिलेटेड बोर्ड हैं वो स्टेट और यूटी के अंदर भी कॉन्स्टिट्यूट करना होगा इस तरीके के बोर्ड्स। इसके अलावा स्टूडेंट जो क-, यहाँ पे जो क्लिनिक्स हैं उनको यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपलसरी कर दिया गया है। क्लिनिक्स का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपलसरी कर दिया गया है। इसके अलावा जो ये बोर्ड है जो को-, national assisted reproductive technology and surrogacy का जो बोर्ड है, जिसके जो चेयरमैन हैं वो है मिनिस्टर जो इंचार्ज होंगे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के, उनके इस बोर्ड के द्वारा में सेंट्रल गवर्नमेंट को रेगुलरली एडवाइस किया जाएगा surrogacy से रिलेटेड। इससे अलावा जो इम्प्ले-, जो एक्ट है उसका मॉनिटर किया जाएगा, उसका रिव्यू किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये surrogacy से रिलेटेड कुछ बातें थी। surrogacy की प्रैक्टिस है india के अंदर जो कॉमर्शियल surrogacy है उसको बैन कर दिया गया है, ओनली एल्ट्रिस्टिक surrogacy को अलाउ किया गया है। उसके कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं कि 25 टू 50 या 26 टू 55 एज होनी चाहिए मेल एंड फीमेल की। इसके अलावा बताया गया है जो सरोगेट मदर है 25 टू 35 होनी चाहिए, सरोगेट मदर जिसको surrogacy के थ्रू जाना है और लाइफ में एक ही बार उनको surrogacy है वो अलाउ की गई है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके के जो शॉर्ट वीडियोज़ हैं उनके थ्रू कंटिन्यू हम आपसे मिलते रहेंगे, आप कंटिन्यू हमारे साथ बने रहिए। Thank you students, thank you very much.